Hello my all lovely students, I hope आप लोग बहुत अच्छे हैं, स्टडी भी बहुत अच्छे से कर रहे हैं। My dear children, आज का जो कंप्यूटर का लेक्चर है वो है क्लास थर्ड का चैप्टर टू। चैप्टर टू में हम क्या पढ़ रहे हैं? The computer system. ठीक है, कंप्यूटर सिस्टम के बारे में हम पढ़ रहे हैं। प्रीवियस लेक्चर में हमने क्या क्या पढ़ा है वो एक बार रिवीजन कर लेते हैं। इसके पहले बच्चों क्लास चैप्टर वन ऑलरेडी कंप्लीट हो चुका है, आप क्लास थर्ड के प्लेलिस्ट में जाके देख लीजिए। ठीक है, चलिए प्रीवियस लेक्चर में हमने क्या पढ़ा था? कंप्यूटर का जो टू मेन कंपोनेंट्स क्या है, हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर। ठीक है, ये हमने पढ़ा था। उसके बाद हार्डवेयर के बारे में हमने पढ़ा था, टाइप्स ऑफ हार्डवेयर पढ़ा था हमने, input devices, keyboard, mouse, joystick, ये सब क्या है, हार्डवेयर है। ठीक है, इसके बारे में हमने पढ़ा था। और आज हम देखेंगे कि Scanner क्या होता है। ठीक है, ये है पिक्चर, एक बार ध्यान से आप लोग देख लीजिए। ये है फ्लैटेड Scanner और ये है बारकोड Scanner. ठीक है, बारकोड Scanner क्या होता है बच्चों, ये देखिए, ये जो फिगर बना हुआ है ना, ऐसे जो इसमें डॉट डॉट है ब्लैक कलर का, जब हम कोई भी बुक वगैरह देखते हैं, आप कोई भी प्रोडक्ट लेते हैं, उस पर एक कॉर्नर में ऐसे लाइनिंग होती है ना, कंटिन्यूअस छोटी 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 एक इतने ऐसे बॉक्स सा बना होता है, उसमें ऐसे ऐसे ब्लैक कलर की लाइनिंग होती है, होती है ना, वही होता है आपका बार कोड। और उस बार कोड को कौन रीड कर सकता है, ये जो device है, यानी बार कोड जो Scanner है ये उस कोड को रीड कर सकता है। ठीक है बच्चों, चलिए देखते हैं। A scanner copies a picture or text printed on a paper into the computer. Scanner क्या करता है, कोई भी पेपर पर टेक्स्ट प्रिंटेड है या कोई पिक्चर है उसे स्कैन करता है कंप्यूटर में। ठीक है, यानी जैसे ये आपका फ्लैटेड Scanner है ना, यहाँ इसके अंदर अगर आप कोई पेपर रखेंगे, उस पर कोई भी पिक्चर होगा या कोई भी कंटेंट लिखा होगा, वो आपके कंप्यूटर में शो होने लगेगा। ठीक है, वैसे ये बारकोड रीडर है। ठीक है, there are many types of scanner, कई प्रकार के Scanner होते हैं। The most commonly used are flatted flat bed and barcode scanner. ठीक है, ये क्या है, flat bed and barcode scanner, ये मोस्टली यूज होता है, यानी ज़्यादा से ज़्यादा यूज इसी का होता है। ठीक है बच्चों, चलिए देखते हैं। नेक्स्ट है microphone. A microphone is used to record our voice and different sounds into a computer. Microphone क्या होता है, ये पिक्चर देख लीजिए आप लोग, ये है microphone. ठीक है, microphone क्या होता है, ये रिकॉर्ड करता है हमारी आवाज़ को और अलग-अलग तरीके का जो साउंड होता है, ठीक है, इनटू अ कंप्यूटर। कंप्यूटर में जो अलग-अलग तरीके का जो कंप्यूटर में क्या करता है, कंप्यूटर में ये साउंड्स को रिकॉर्ड करता है। हमारी वॉइस हो गई या कोई भी साउंड हो गया उसको ये रिकॉर्ड करेगा, यानी माइक्रोफोन का काम ही है वॉइस को रिकॉर्ड करना, कोई भी साउंड है उसको रिकॉर्ड करना कंप्यूटर में, ठीक है। It also help us to talk to our friends through internet, और ये हेल्प करता है फ्रेंड्स यानी दोस्तों से बात करने में इंटरनेट के थ्रू, यानी इंटरनेट के जरिए जब हम बात करते हैं तो ये हेल्प करता है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, ये सब आप लोग क्या पढ़ रहे हैं, ये सब हार्डवेयर है, इतना आप लोग ध्यान दीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं Processing device. Processing device क्या होती है, पहले पिक्चर देख लीजिए आप लोग। ये है आपका Processing device यानी सीपीयू। सी आपका जो सीपीयू है इसे हम कहते हैं Processing device, या इसे ही हम कंप्यूटर का दिमाग भी कहते हैं। किसको? सीपीयू को, ठीक है। सीपीयू का फुल फॉर्म होता है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, ठीक है। Is the processing device in a computer. ये क्या है, एक Processing device है कंप्यूटर में सीपीयू, ठीक है। It process data and instruction given by us. यह डेटा या इंस्ट्रक्शन को प्रोसेस करता है जो हम देते हैं। प्रोसेसिंग का मतलब क्या हुआ बच्चों, जैसे आप कुछ भी सर्च किए, आपने सर्च किया पीकॉक, ठीक है, आपने जो भी वर्ड सर्च किया तो फिर वो आपके कंप्यूटर पे दिख जाता है ना, पीकॉक की पिक्चर आ जाती है। ये पीकॉक मीन्स होता क्या है, कुछ सेकंड होता है ना, कुछ सेकंड में पिक्चर शो होने लगती है। तो वो जो कुछ सेकंड की जो प्रोसेसिंग होती है, यानी कंप्यूटर के अंदर कुछ तो होता होगा, तभी तो हम कुछ भी सर्च करते हैं तो वो शो करता है, ठीक है। तो वही जो है क्रिया जो है वही होता है प्रोसेसिंग, ठीक है। जो राउंड राउंड घूमता है, ऐसे होता है ना, थोड़ा टाइम लेता है, तो हम लोग कहते हैं अभी डेटा प्रोसेस हो रहा है, ठीक है, यानी डेटा सर्च हो रहा है, ठीक है। It also controls all input output and other devices, और ये जो इनपुट आउटपुट और सभी जो डिवाइसेस है उसको कंट्रोल करने का भी काम करता है, ठीक है। That is why the C P U is called the brain of the computer. इसीलिए सीपीयू को कंप्यूटर का दिमाग कहते हैं, कंप्यूटर सीपीयू को ब्रेन कहते हैं कंप्यूटर का, क्योंकि ये डेटा को प्रोसेस करता है, यानी सर्च करता है, डेटा इसी से प्रोसेस होता है, रन करता है, और ये इनपुट आउटपुट जो और डिवाइसेस है उसको भी कंट्रोल करता है, ठीक है, मैनेज करता है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अब हम देखेंगे आउटपुट डिवाइसेस, ठीक है। Output devices are use to display the result of processing of the data. जो आउटपुट डिवाइसेस होती हैं उनका किस लिए यूज़ किया जाता है, डेटा रिजल्ट जो जो भी हम सर्च करते हैं उसका जो रिजल्ट प्रोसेस होके जो डेटा हमें नज़र आता है वो क्या होता है? आउटपुट होता है, ठीक है। यानी जो डेटा आफ्टर प्रोसेसिंग जो रिजल्ट हमें शो करता है वो किसके थ्रू शो करता है? आउटपुट डिवाइसेस की वजह से, ठीक है। The output can be text, picture, sound और वीडियो। और आउटपुट जो रिजल्ट है वो किसी भी फॉर्म में हो सकता है, टेक्स्ट के फॉर्म में भी हो सकता है, पिक्चर के फॉर्म में भी हो सकता है, साउंड भी हो सकता है, वीडियो भी हो सकता है, ठीक है। Some of the output devices are as follows. कुछ आउटपुट डिवाइसेस दी गई हैं, ठीक है। ऊपर आप लोगों ने क्या पढ़ा था? इनपुट डिवाइसेस, और ये सब क्या है? आउटपुट डिवाइसेस। देखिए आउटपुट डिवाइसेस में सबसे पहला और मोस्ट इंपॉर्टेंट है Monitor, ठीक है। यहाँ पे Monitor की पिक्चर दी हुई है, सी, ये है आपका monitor. A monitor looks like a TV screen. Monitor किसको कहते हैं? ये जो फ्लैट स्क्रीन दिख रही है ना, डिस्प्ले, इसे हम Monitor भी कहते हैं, ठीक है बच्चों, इसमें कंफ्यूज मत होइएगा आप लोग। और Monitor कैसा दिखता है? जैसे टीवी स्क्रीन, ठीक है। देखिए टीवी स्क्रीन की तरह दिख रहा है ना। It displays the work that we do on a computer. ये उस वर्क को दिखाता है, हम जो भी कंप्यूटर पे वर्क करते हैं वो कहाँ दिखता है? इसी स्क्रीन पे दिखता है, ठीक है, यानी Monitor पे दिखता है। इसे हम कहते हैं डिस्प्ले Monitor, ठीक है। A monitor is also known as V D U. Monitor को हम क्या कैसे और जानते हैं? वी डी यू के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। यानी Monitor को हम वी डी यू के नाम से भी जानते हैं। और वी डी यू का फुल फॉर्म क्या होता है? विजुअल डिस्प्ले यूनिट, ठीक है, visual display unit. The information that we see on a monitor is called soft copy. और जो इंफॉर्मेशन हम कम Monitor पे देखते हैं उसे हम कहते हैं सॉफ्ट कॉपी, ठीक है। और जो हम प्रिंट करा के लाते हैं उसे, जो हम प्रिंट Printer के यहाँ से प्रिंट करवा के लाते हैं ना, जो भी चीज़ें प्रिंट करते हैं पेपर पे, वो होती है आपकी हार्ड कॉपी, ठीक है बच्चों। इसमें आप लोग कंफ्यूज मत होइएगा। जो स्क्रीन पे शो करता है वो होता है सॉफ्ट कॉपी, और जो चीज़ें प्रिंट होके आपको पेपर पे मिलती हैं वो होती है हार्ड कॉपी, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं Printer. Printer क्या है? पहले पिक्चर देख लीजिए आप लोग Printer का। ये है आपका देखिए Printer, एक है dot matrix printer, inkjet printer, laser printer. ये थ्री टाइप्स के Printer दिए हुए हैं, ठीक है। चलिए जानते हैं। सॉरी, a printer prints the output which we see on the computer screen on a paper. Printer क्या करता है? जो आउटपुट हम देखते हैं स्क्रीन पे, कंप्यूटर के स्क्रीन पे हम जो देखते हैं, जो रिजल्ट शो होता है या कोई भी चीज़ें हम सर्च करते हैं, उसे पेपर पे प्रिंट करता है, ठीक है।
उसे पेपर पे प्रिंट कौन करता है? Printer. The printed copy is called the hard copy. और ये जो प्रिंटेड कॉपी होती है उसे हम कहते हैं हार्ड कॉपी। यानी यहाँ पे देखिए एग्जाम्पल, ये जो पेपर प्रिंट होके निकल रहा है ना, ये जो पेपर प्रिंट होके निकल रहा है ना, इसे हम कहेंगे हार्ड कॉपी, ठीक है। यहाँ पे भी देखिए प्रिंट होके निकल रहा है ना, इसे हम कहेंगे हार्ड कॉपी, ठीक है। There are three main types of printer. Main printer का तीन टाइप है, dot matrix, inkjet, laser printer, ठीक है। यहाँ पे पिक्चर भी दे दिया है, dot matrix, inkjet, inkjet printer और लेजर Printer, ठीक है बच्चों। नेक्स्ट है आपका स्पीकर्स एंड headphones. इसके बारे में तो आप सबको पता है, है ना। स्पीकर चलाने में बहुत मज़ा आता है और हेडफोन से गाने सुनने में भी बहुत मज़ा आता है। ये है आपका स्पीकर, ये है हेडफोन, ठीक है। These are use to listen to music and sounds stored in a computer. इसका हम यूज़ करते हैं म्यूजिक सुनने में या जो भी साउंड्स कंप्यूटर में है उसको सुनने में हम यूज़ करते हैं, ठीक है। और स्पीकर, स्पीकर का भी यूज़ आप लोग को पता ही है, फुल ऐसे फुल वॉल्यूम में अगर सॉन्ग सुनना रहता है तो हम क्या स्पीकर से कनेक्ट कर देते हैं, है ना। चलिए नेक्स्ट देखते हैं प्लॉटर। अब प्लॉटर क्या होता है भाई, चलिए जानते हैं। ये पहले पिक्चर देख लीजिए आपको, आप लोग, ये है आपका प्लॉटर, ठीक है। अब देखते हैं ज़रा प्लॉटर होता क्या है। A plotter is used to print large drawings such as maps, banner and posters. Plotter क्या है? ये भी एक Printer, ये प्रिंट करता है जो बहुत ही बड़े आकार के ड्राइंग्स होता है, जैसे मैप हो गया, कोई कोई बैनर हो गया, कोई पोस्टर। आप लोग देखते हैं ना जगह जगह इतने बड़े बड़े पोस्टर लगे रहते हैं, किसी चीज़ का प्रचार हो रहा होता है तो इतने बड़े बड़े पोस्टर होते हैं ना, वो किससे प्रिंट होते हैं, किससे बनते हैं? इसी से, प्लॉटर से ही प्रिंट किए जाते हैं, ठीक है। It is used mainly by engineers, architect and scientist. इसका यूज़ अक्सर इंजीनियर करते हैं, आर्किटेक्ट करते हैं एंड साइंटिस्ट करते हैं, ठीक है। किसका? प्लॉटर का, ठीक है बच्चों। आज के लिए बस इतना ही। आप लोग का ये ख़त्म हो गया है, इनपुट आउटपुट डिवाइसेस, हार्डवेयर, ये सारी चीज़ें आपकी ख़त्म हो चुकी हैं। अब नेक्स्ट लेक्चर में हम देखेंगे कि सॉफ्टवेयर क्या है, ठीक है। अभी तक हमने हार्डवेयर पढ़ा जिनमें इनपुट और आउटपुट डिवाइसेस थी, ठीक है। इसको आप लोग ध्यान से पढ़ लीजिएगा, एक से दो बार आप लेक्चर देखेंगे आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। और अगर कुछ समझ में नहीं आता है तो आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। और आज आप लोगों का जो क्वेश्चन है वो ये है कि आप लोगों को सीपीयू और वीडीयू का फुल फॉर्म मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। अगर आप लोगों ने लेक्चर ध्यान से सुना होगा तो आप लोग सीपीयू और वीडीयू का फुल फॉर्म आप लोग को पता चल जाएगा, ठीक है। Thank you so much for listening me. और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा बच्चों, ठीक है। Be happy, stay healthy, bye bye, have a good day.